Hello friends, I am Tanisha Gangrade and you are watching TG Agri. Friends, आज हम लोग IBPS AFO 2018-19 के पेपर को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने 2019-20 एंड 2020-21 के पेपर को डिस्कस किया था, जिसकी लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि हम क्वेश्चन से डिस्कस नहीं करते हैं, हम क्वेश्चंस के साथ साथ उसमें जितने भी इंफॉर्मेटिव और रिलेटिव पॉइंट होते हैं वो भी डिस्कस करते हैं और साथ ही उसमें जो ऑप्शंस दिए रहते हैं उन्हें भी डिस्कस करते हैं, जिससे कि आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी हो और आप अपने एग्जाम में सबसे अच्छा परफॉर्म करें। तो चलिए शुरू करते हैं। Let's start. Okay, now question number 1, which among the following is highly irrigation sensitive crop? देखिए, हमने इरिगेशन सेंसिटिव क्रॉप को मेनली चार टाइप से क्लासिफिकेशन होता है। सबसे पहले होता है लो, उसके बाद आता है लो टू मीडियम, देन आता है मीडियम टू हाई एंड सबसे ज़्यादा आता है हाईली इरिगेशन सेंसिटिव। तो हम इन सभी में कौन कौन सी क्रॉप्स आती है वो देखते हैं, फिर हम इस क्वेश्चन को आंसर करेंगे। ओके, तो अगर हम सबसे ज़्यादा लो की बात करें, जो बहुत ही ज़्यादा लो इरिगेशन सेंसिटिव है, तो वो आती है millets and red gram. Okay, वहीं पे अगर हम लो टू मीडियम की बात करते हैं तो लो टू मीडियम में आता है cotton, maize and groundnut. Okay, वहीं पे अगर हम मीडियम टू हाई की बात करते हैं तो मीडियम टू हाई में आता है सोयाबीन एंड वीट। ओके, और हाई की बात करते हैं तो हाई में आता है cabbage, rice, sugar cane. Okay, अब आपके पास क्वेश्चन है हाईली इरिगेशन, तो हाईली इरिगेशन में हमने क्या देखा, कैबेज, राइस और शुगर केन। तो यहाँ पे क्या है, option number A, that is cabbage. तो इसका आंसर है option A. Okay, now move to another question, question number 2, which among the following is medium to high irrigation sensitive crop? अभी हमने देखा कि मीडियम टू हाई में क्या आता है, उसमें आता है वीट एंड सोयाबीन। ओके, तो इसका आंसर होगा option number C. Now move to another question, question number 3, which among the following state has highest alkaline soil? तो सबसे ज्यादा अल्कलाइन सॉइल कौन से एरिया में है, यूपी में। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, now move to another question, question number 4, what is the pH of acidic soil? हम सब जानते हैं कि एसिडिक सॉइल का पीएच क्या होता है, less than 5.5। Answer is option A. Now move to another question, question number 5, what is the MSP of wheat according to 2017-18? देखिए अभी हम 2019 का पेपर सॉल्व कर रहे हैं। ओके, तो 2017-18 में उसका एमएसपी कितना था, तो 2017-18 में वीट का एमएसपी था 1735। Answer is option A. Now move to another question, question number 6, what is the MSP of common paddy according to 2018-19? Paddy का एमएसपी उस समय था 1750। Answer is option A. Okay, now move to another question, question number 7, Which among the following nutrient deficiency symptom is a major veins remains green, top vein remains uh, become short and slender and chlorosis on new leaf. देखिए तो सबसे पहले उन्होंने बोल दिया कि न्यू लीफ बोल दिया है। ओके, तो अब हमें समझ में आ जाना चाहिए कि न्यू लीफ की वजह से न्यू लीफ में किस किस न्यूट्रिएंट की वजह से डेफिशिएंसी होती है। तो न्यू लीफ में किस किस की वजह से होती है, आयरन की वजह से, उसके बाद मैंगनीज की वजह से, उसके बाद एक आता है हमारा सल्फर, और दूसरा कौन सा आता है, सल्फर के बाद आता है हमारा कॉपर। ठीक है, अब उन्होंने क्या बोला है, ग्रीन है, तो आयरन और मैंगनीज की वजह से कैसी होती है, ग्रीन होती है, और सल्फर और कॉपर की वजह से कैसी होती है, येलो होती है। ठीक है, अब तीसरी बात उन्होंने क्या बोली है कि सिर्फ मेजर वेन्स रिमेन्स ग्रीन होती है। तो याद रखिए आयरन में क्या होता है, आयरन की डेफिशिएंसी में प्रिंसिपल और जो मेजर वेन्स है वो ग्रीन होती है, सिर्फ मेजर वेन्स ग्रीन होती है, तो आपको हमेशा इसका आंसर लगाना है आयरन। वहीं पे अगर आपसे बोल दिया जाए कि सारी पूरी वेन्स ग्रीन हो गई है, ऑल वेन्स आर ग्रीन, तो वो किसकी डिफिशियंसी से होती है, मैंगनीज की। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा option number A, that is iron. Okay, now move to another question, question number 18, what is the RPM of rotary tiller. तो उसका कितना आरपीएम होता है, 180 से 200। Answer is option A. Now move to another question, question number 9, in which type of tillage 50 to 30% residues left on the soil surface. हम सब जानते हैं कि जो रिड्यूस टिलेज होता है, रिड्यूस टिलेज में क्या होता है, 15 से 30% का जो रेसिड्यू है वो सॉइल सरफेस पर ही बच जाता है। Okay, now move to another question, question number 10, in which disease gall formation of root occurs. देखिए जो रूट नॉट निमेटोड्स होते हैं वो मेनली क्या करते हैं, गॉल का फॉर्मेशन करते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन है। हम इन सभी के सिम्टम्स भी देख लेते हैं। देखिए बैक्टीरियल ब्लाइट में क्या होता है, ब्लाइट में विदरिंग होने लगती है, येलोइंग सिम्टम्स होते हैं। ठीक है, लीफ रस्ट में क्या होता है, लीफ रस्ट में प्यूस्ट्यूल्स बनने लगते हैं। ठीक है, कहीं भी आपको ऐसा दिखे प्यूस्ट्यूल्स तो वहां पे क्या लगाओगे आप, लीफ रस्ट। उसके बाद आता है पाउडरी मिल्ड्यू। पाउडरी मिल्ड्यू में क्या होता है कि जो लीफ की जो सरफेस है उसको, उसके ऊपर आपको वाइट कलर का पाउडर जैसी ग्रोथ दिखने लगती है, तो उसको वो होते हैं, उसको सिम्टम्स को बोलते हैं हम, सॉरी उसकी डिसीज को बोलते हैं हम पाउडरी मिल्ड्यू। उसके बाद लीफ स्पॉट, ये तो हमें नाम से ही समझ में आ रहा है कि लीफ में स्पॉट्स दिखने लगेंगे तो उसे हम कहेंगे लीफ स्पॉट। ओके, तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, now move to another question, question number 11, Which among the following insect causes damage inside the stem. ठीक है, तो स्टेम बोरर जो इंसेक्ट होता है वो कहाँ हमेशा इन स्टेम के अंदर डैमेज करता है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। इसके अलावा भी हम इन चारों ऑप्शंस को डिस्कस करते हैं। ठीक है, देखिए सबसे पहले आता है गॉल मिज। इसमें जो राइस गॉल मिज होता है ना, वो क्या करता है, वो टीलर के बेस पे क्या करता है, ट्यूबुलर ट्यूबुलर गॉल्स बना देता है। अब वो जब वो ट्यूबुलर गॉल्स बनाता है तो उसकी वजह से क्या होता है, लीफ शीथ बड़ी हो जाती है, लीफ शीथ बहुत इलोंगेट हो जाती है, जिसकी वजह से वो कैसी दिखती है, अनियन लीफ की जैसी दिखती है। तो इसलिए उसको अनियन लीफ और सिल्वर शूट भी कहा जाता है। ठीक है, गॉल मिर्च की वजह से कैसा दिखता है, अनियन लीफ या फिर सिल्वर शूट। उसके बाद अगर हम ब्राउन प्लांट हॉपर की बात करते हैं तो ये हमेशा प्लांट के बेस को अटैक करता है। ठीक है, उसके बाद अगर हम एफिड्स की बात करते हैं, देखिए एफिड क्या करता है, एफिड भी बहुत इंटरेस्टिंग इंसेक्ट है। देखिए ये क्या करता है, ये मेनली कैसा होता है, सैप सक करता है। ठीक है, बट ये क्या करता है, जब वो सकिंग करता है तब वो एक स्टिकी सब्सटेंस को एक्सक्रीट भी करता है। ठीक है, सैप तो सक कर रहा है और साथ में क्या करता है, स्टिकी सब्सटेंस को एक्सक्रीट भी करता है, जिसके ऊपर जो वाइट मोल्ड्स होते हैं वो क्या करते हैं, ग्रो करते हैं। ठीक है, तो अगर आपसे कभी ऐसा कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन सा ऐसा इंसेक्ट है जो स्टिकी सब्सटेंस को एक्सक्रीट करता है, तो वो एफिड होता है। ठीक है, पर इसका आंसर तो आएगा स्टेम बोरर, क्योंकि यहाँ आपसे पूछा है damage inside the stem. Okay, now move to another question, question number 12। Based on construction which among the following is the type of green house. देखिए ग्रीन हाउस को मेनली फाइव टाइप से क्लासीफाई किया है। ओके, हम पहले उसका क्लासिफिकेशन देखते हैं, आंसर फिर मैं नहीं आप करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हमने उसके शेप के बेसिस पे क्लासीफाई किया है, सेकंड हमने उसके यूटिलिटी के बेसिस पे क्लासीफाई किया है, थर्ड हमने उसके कंस्ट्रक्शन के बेसिस पे क्लासीफाई किया है, फोर्थ हमने उसमें कवरिंग कैसी हुई है, कवरिंग मटेरियल कौन सा है उस पर क्लासीफाई किया है, और हमने उसको लास्ट में कॉस्ट के बेसिस पे क्लासीफाई किया है। अगर हम शेप के बेसिस पे देखें तो शेप के बेसिस पे आता है lean to type, even span type, uneven span type, ridge and furrow और saw tooth type. Okay, utility के बेसिस पे देखें तो एक आता है एक्टिव हीटिंग और दूसरा आता है एक्टिव कूलिंग। वहीं पे अगर हम कंस्ट्रक्शन के बेसिस पे देखें तो कंस्ट्रक्शन के बेसिस पे आता है वुडन फ्रेम्ड, मतलब वुड का बना है, या पाइप की फ्रेमिंग है, या ट्रस फ्रेम्ड, मतलब एक अलग सा मेटल या अलॉय टाइप आता है उसकी फ्रेमिंग है, तो उसको हमने कंस्ट्रक्शन के बेसिस पे बोला। कवरिंग मटेरियल में कि ग्लास की कवरिंग है या फिर प्लास्टिक फिल्म की कवरिंग है या रिज पैड सॉरी रिजिड पैनल की कवरिंग है, तो हमने उसको कवरिंग मटेरियल के बेसिस पे बेसिस क्लासीफाई किया। कॉस्ट के बेसिस बेसिस पे तो बहुत easy, high cost, medium cost and low cost. Okay, अब क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में क्या बोला है, Based on construction. तो कंस्ट्रक्शन के बेसिस पे मैंने आपको बताया था तीन टाइप के होते हैं, वुडन फ्रेम्ड, पाइप फ्रेम्ड और ट्रस फ्रेम्ड। यहाँ पे आंसर क्या होगा? Option A, that is wooden framed. Okay, now move to another question, question number 13। As per the covering material which among the following is the type of green house. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में उसके कवरिंग मटेरियल के बेसिस पर क्वेश्चन पूछ लिया। तो अगर कवरिंग मटेरियल पूछा है तो कवरिंग मटेरियल तीन टाइप से होता है, एक ग्लास, ग्लास हाउस, एक plastic film glass house and third one is rigid panel glass house. ठीक है, यहाँ पे आपको क्या ऑप्शन दिया है, वुडन फ्रेम्ड, तो देखा हमने ये कंस्ट्रक्शन के बेसिस पे है। कंप्यूटराइज्ड तो नहीं होगा, ना ही कूलिंग फैन पैडी किसके बेसिस पे आएगा, ये यूटिलिटी के बेस पे आएगा। इवन स्पैन जो है ये शेप के बेस पे आएगा, और ग्लास ग्लेजिंग जो होता है वो कवरिंग मटेरियल के बेस पे होता है। तो इसका आंसर क्या होगा, option number E. Okay, now move to another question, question number 14। Cankerous spot formation occur in which among the following disease. तो हम जानते हैं कि जो कैंकरस स्पॉट फॉर्मेशन, कैंकर बोल दिया तो वहां पे क्या होगा, bacterial canker. Okay, now move to another question, question number 15। What is the minimum age eligibility criteria for Nari Shakti Puraskar. ठीक है, अब नारी शक्ति पुरस्कार से ही हमको समझ में आ रहा है कि नारी शक्ति पुरस्कार विमेन एम्पावरमेंट के लिए दिया जाता है और किस के द्वारा स्पॉन्सर्ड किया जाता है, तो ये स्पॉन्सर्ड किया जाता है ministry of women and child development के लिए। अब यहाँ पे मिनिमम एज पूछी है तो मिनिमम एज कितनी होना चाहिए, 25। तो इसका आंसर होगा option number C. Okay, now move to another question, question number 16। देखिए अब क्या पूछा गया है, नारी शक्ति पुरस्कार योजना guideline was revised in which year. तो कौन सी ईयर में रिवाइज्ड हुई थी, तो ये अभी 2018 में ही रिवाइज, रिवाइज हुई थी। देखिए ये 2018 का पेपर है, तो 2018 में करंट इश्यूज पर बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो आप जनरल एग्रीकल्चर तो प्रिपेयर कीजिए, पर साथ में करंट इश्यूज के भी आपको इंफॉर्मेशन नॉलेज होना चाहिए। Okay, now move to another question, question number 17। What is the nitrogen content in can fertiliser. तो हम जानते हैं कितना होता है, 25। Answer is option A. Now move to another question, question number 18। What is the capacity of medium type rural godown. देखिए कैपेसिटी और डायमेंशंस के हिसाब से भी गोडाउन को तीन पार्ट में क्लासिफाई किया है। एक आता है स्मॉल साइज्ड, दूसरा आता है मीडियम साइज्ड और तीसरा आता है लार्ज साइज। स्मॉल साइज में कितनी कैपेसिटी होती है, इसकी कैपेसिटी होती है 1500 200 एंड 250 मैट्रिक टन्स किसकी होती है? स्मॉल की। वहीं पे मीडियम साइज की कितनी होती है? 500, 1000 और 2000 मैट्रिक टन्स किसकी होती है? मीडियम की। और अगर अपन हाई की बात करें या लार्ज साइज की बात करें तो वो कितनी होती है? 2000 मैट्रिक टन से ज़्यादा की होती है। यहाँ आपसे पूछा है मीडियम टाइप, तो मीडियम टाइप में हमने अभी देखा कितना आएगा, 500, 1000 एंड 2000। तो इसका आंसर क्या आएगा आप बताइए? इसका आंसर होगा option C. Okay, now move to another question, question number 19। For how much time period we can store food grains in rural godown? तो हम उसको 10 मंथ्स के लिए स्टोर कर सकते हैं। इसका आंसर होगा option D. Now move to another question, question number 20। How much area in percentage is covered under storage in rural godown? तो इसका कितना एरिया, लाइक कितना एरिया परसेंटेज में होता है? तो वो होता है 90%। Answer is option C. Now move to another question, question number 21। Which among the following propagation method is used in droopy and viney? ठीक है, तो इसका आंसर है option number A, that is serpentine layering जो होती है, सर्पेंटाइन लेयरिंग जो मेनली किसके लिए होती है? विनी प्लांट्स के लिए होती है या ड्रूपीज के लिए होती है। इसके अलावा भी हम इसे डिस्कस कर लेते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम बोलते हैं, एक सबसे पहले होती है एयर लेयरिंग। अगर एयर लेयरिंग तो हमें समझ में आ जाता है कि एयर, एयर एरियल पार्ट में हो रही है, ठीक है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? Air layering. उसके बाद आता है टिप लेयरिंग। देखिए टिप लेयरिंग का क्या मतलब होता है? टिप लेयरिंग का मतलब होता है सपोज कि ये आपका प्लांट है, इसकी ब्रांच है जो नीचे गई और जहाँ से वो लाइक नीचे की तरफ गई है, सॉइल के अंदर गई है, अगर वहीं से वो रूट और शूट का डेवलपमेंट कर रही है तो उसे क्या कहते हैं? Tip layering. ओके, उसके बाद आती है ट्रेंच लेयरिंग। ट्रेंच का मतलब क्या होता है? ट्रेंच का मतलब होता है कि सपोज ये अपना मेन प्लांट है और इसकी एक ब्रांच गई है तो वो क्या बना लेती है, अंदर एक ट्रेंच बना लेती है और फिर वो उसके अलग अलग जगह से उसमें रूट और शूट का डेवलपमेंट हो रहा है तो उसे कहते हैं ट्रेंच लेयरिंग। उसके बाद आती है माउंड लेयरिंग। देखिए माउंड लेयरिंग बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसमें क्या होता है कि जो प्लांट होता है उसको हम क्या करते हैं, कट कर देते हैं, ठीक है, और कट करने के बाद क्या करते हैं, हम उसको सॉइल से कवर कर देते हैं। जब हम उसको सॉइल से कवर करते हैं तो उसके जो बाकी के शूट्स है वो भी ग्रो होंगे और उन शूट्स के साथ इसमें रूट्स भी क्या होते हैं, ग्रो होने लगते हैं। तो यहाँ पर्टिकुलर हम उसको फिर क्या करते हैं, उसको हम इंडिविजुअल प्लांट में कन्वर्ट कर देते हैं, तो उसे हम कहते हैं माउंड लेयरिंग। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी लेयरिंग मेथड होती है जिसमें हम उसको काट के सॉइल से कवर कर देते हैं और फिर वो जो शूट्स है उसमें रूट्स ग्रो होगी एंड then वो इंडिविजुअल प्लांट में ग्रो होगा, तो वो होता है माउंड लेयरिंग।
ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question 22, banana is exported to Gulf area, India export maximum banana to which among the following Arabian country. देखिए अगर आपसे अरेबियन कंट्री पूछा है तो वो है सऊदी अरेबिया। अब क्वेश्चन कि कौन सी वैरायटी जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट की जाती है, तो जो ग्रैंड नेन वैरायटी होती है ना वो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट की जाती है, ठीक है। अब ग्रैंड नेन जो वैरायटी होती है वो एक कैवेंडिश वैरायटी होती है। देखिए इस पर भी क्वेश्चन आ चुका है तो आप इसको भी ध्यान से देखिएगा। Okay, now move to another question, question number 23, rotting of stem at ground level disease is known as foot rot. Okay, देखिए विल्ट तो हम जानते हैं, विल्ट में क्या होता है, जाइलम टिश्यूज ब्लॉक हो जाते हैं। लीफ कर्ल, सीधी सी बात है लीफ कर्ल हो रही है तो इसलिए उसको लीफ कर्ल बोला। उसके बाद डिसीज है मोलिया डिसीज। मोलिया डिसीज ना निमेटोड्स की वजह से होती है। उसके बाद लीफ रस्ट ये पिस्ट्यूल्स की वजह से होती है। अब यहाँ पे आपसे पूछा है कि ग्राउंड लेवल पे कौन सी होती है, तो इसमें से कोई भी डिसीज ग्राउंड लेवल पे नहीं हो रही है स्टेम के, वो कौन सी हो रही है, फुट रॉट, ठीक है। आंसर होगा option A. Now move to another question, question number 24, pegging and pod formation stage has occurred in which among the following. तो हम जानते हैं कि पैकिंग एंड पॉट फॉर्मेशन किसमें होती है, ग्राउंड नट में। Answer is option A. Now move to another question, question number 25, which among the following crop has lowest seed replacement ratio. देखिए आपसे लोवेस्ट सीड रिप्लेसमेंट रेशियो पूछा है तो वो इसका होता है ग्राउंड नट का, कितना होता है 5%। और वहीं पे अगर आपसे पूछ लिया जाए, सॉरी सीड रिप्लेसमेंट रेट होता है फाइव नॉट परसेंट। उसके बाद अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सबसे ज्यादा किसका होता है तो वो होता है सनफ्लावर का 50। ओके, सबसे कम 5 किसका, ग्राउंडनट का, सबसे ज्यादा किसका, 50 सनफ्लावर का। Okay, now move to another question, question number 26, e NAM was launched in which year. तो e NAM is what, e NAM is electronic national agricultural marketing, जो कब लॉन्च हुई थी, ये लॉन्च हुई थी 14 अप्रैल 2016 में। किस, कौन इसके ऑनर है, तो इट इज ओनर कौन है इसके, ministry of agriculture government of India इसके ओनर है। आंसर क्या होगा, option C. Okay, now move to another question, question number 27, what is the premium rate for rabi crop under PMFBY? What is it? It is प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। पहले हम इसको डिस्कस करते हैं फिर ये देखेंगे। देखिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना मेनली दो स्कीम्स को रिप्लेस करके बनाई गई थी। वो दो स्कीम कौन सी थी, वो थी NAIS that is national agricultural insurance scheme, दूसरी थी MNAIS that is modified national agricultural insurance scheme. अगर आप इसके लॉन्च की बात करें कि ये कब इनिशिएट हुई थी, तो ये इनिशिएट हुई थी या इसका लॉन्च हुआ था 18 फरवरी 2016 में। ओके, अब इस जो स्कीम है इसमें क्या दिया जाता है, इंश्योरेंस दिया जाता है। तो हमारे पास हम जानते हैं कौन सी क्रॉप्स होती है, खरीफ क्रॉप्स। तो खरीफ क्रॉप में कितना होता है, 2% दिया जाता है। जो रबी क्रॉप्स होती है, रबी क्रॉप्स के लिए 1.5% होता है। अगर हम ऑयल सीड की बात करें, ऑयल सीड में कितना होता है, ऑयल सीड में होता है 5%। हॉर्टिकल्चरल क्रॉप्स में भी कितना होता है, हॉर्टिकल्चर में भी होता है 5%। अब यहाँ पे आपसे पूछा है premium rate for rabi crop, तो रबी क्रॉप्स के लिए कितना होगा, 1.5%। आंसर बताइए, option C. Okay, now move to another question, question number 28। What is the premium rate for commercial horticultural crops? अभी बताया था, कितना होगा आंसर बताइए, option B, that is 5%। Now move to another question, question number 29। What is the premium rate for oil seed crops? तो ऑयल सीड का भी बताया था, कितना होगा, 5%। आंसर क्या होगा, option B. Now move to another question, question 30। Which among the following has CRI as critical irrigation stage? तो क्राउन रूट इनिशिएशन किसकी स्टेज होती है, आंसर आप बताएंगे। Answer is option A, that is wheat. Okay, now move to another question. Now question number 31, Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana was started in which year? अभी हमने डिस्कस किया कब हुई थी लॉन्च, 2016 में। Answer is option number A. Okay, now move to another question, question number 32। Which among the following horticulture crop has lowest production? देखिए कौन सी ऐसी हॉर्टिकल्चर क्रॉप है जिसका सबसे कम प्रोडक्शन होता है, तो वो होता है मेडिसिनल क्रॉप। मेडिसिनल क्रॉप का सबसे कम प्रोडक्शन होता है और प्रोडक्टिविटी भी सबसे कम किसकी होती है, मेडिसिनल की। वहीं अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सबसे ज़्यादा किसका होता है, तो सबसे ज़्यादा होता है वेजिटेबल का। प्रोडक्टिविटी भी किसकी होती है, सबसे ज़्यादा वेजिटेबल की होती है। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा option C. Okay, now move to another question, question 33। Which among the following horticulture crop has lowest productivity? तो अभी हमने देखा मेडिनल, मेडिसिनल क्रॉप की सबसे कम प्रोडक्टिविटी होती है। Now next question 34, which among the following horticulture crop has highest productivity? तो वो किसकी होगी, वेजिटेबल की। प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी सबसे ज्यादा वेजिटेबल की, सबसे कम मेडिसिनल की। Okay, now move to another question, question number 35। Which institute has developed goat pox vaccine? तो गॉट पॉक्स वैक्सीन किसके द्वारा डेवलप की गई थी, वो डेवलप की गई थी आईवीआरआई के द्वारा, ठीक है। और आईवीआरआई के द्वारा एक और वैक्सीन डेवलप की गई थी, वो थी पीपीआर वैक्सीन, ठीक है। पीपीआर वैक्सीन प्लेग के लिए होती है। ओके, तो दो वैक्सीन डेवलप की गई थी, गॉट पॉक्स और एक PPR vaccine for plague.
Now move to another question 36. What is the cost of reclamation of acidic soil under राष्ट्रीय कृषि विकास योजना RKVY? सबसे पहले देख लेते हैं ये योजना क्या है और कब आई थी। तो ये योजना 2007 में आई थी। ये क्या है कि अम्ब्रेला स्कीम थी ताकि एग्रीकल्चर और अप्लाइड सेक्टर्स के लिए डेवलपमेंट के लिए ये स्कीम मेनली बनाई गई थी। अब क्वेश्चन है इस स्कीम के तहत एसिडिक सॉइल के लिए रिक्लेमेशन के लिए क्या कॉस्ट था। तो अगर आप एसिडिक सॉइल की बात करें तो एसिडिक सॉइल के रिक्लेमेशन के लिए 15,000 थी। अगर वहीं पे क्वेश्चन आपसे पूछा जाता अल्कली या सलाइन सॉइल के लिए तो होता 60,000। ठीक है, तो इसका आंसर होगा option A for acidic soil, alkali और सलाइन सॉइल के लिए 60,000। Okay, now move to another question, question 37। What is the subsidy given for fish pond under Blue Revolution scheme? तो ब्लू रिवॉल्यूशन के लिए कितनी सब्सिडी दी गई थी? 50। Answer is option B. Now move to another question, question 38। According to RBI rules how much loan can be given to poor and small farmers? कितना लोन दिया जाता है? 1 लाख का। Answer is option E. Now move to another question, question number 39। What is the propagation method of cashew? तो कैश्यू की कौन सी प्रोपगेशन मेथड होती है? वो होती है softwood grafting. Answer is option B. Now move to another question, question number 40। What is the useful working hours of combined harvester? पहले कंबाइंड हार्वेस्टर्स को देखते हैं, फिर उसके वर्किंग आवर्स को देखते हैं। देखिए कंबाइंड हार्वेस्टर्स के हम जानते हैं मेनली तीन फंक्शंस होते हैं। क्या फंक्शन होता है? सबसे पहले होता है रीपिंग, सेकेंड फंक्शन उसका होता है थ्रेशिंग और तीसरा फंक्शन होता है उसका विनोइंग। आपसे पूछा यूजफुल वर्किंग आवर्स कितने होते हैं, तो वो होते हैं 6000 आवर्स। उसके कितने होते हैं वर्किंग, यूजफुल वर्किंग आवर्स होते हैं। Okay, now move to another question, question number 41। How many mandis are covered under e NAM? ठीक है, तो ई नाम it is, अभी मैंने बताया कि ई नाम क्या है। ठीक है, अब ई नाम का मेन एम क्या था? देखिए उसका एक मोटो था, वन नेशन वन मार्केट, एक नेशन एक मार्केट। तो इसलिए क्या गया, वो बहुत सारी मंडीज में से कुछ सिलेक्टेड मंडीज को क्या किया गया, उसको ई लाइक इलेक्ट्रॉनिक उसकी में ट्रेडिंग स्टार्ट की गई। तब आपसे पूछा है कि कितनी मंडीज ई नाम के अंदर आती है, तो वो कितनी आती है, 500 टू 600 जो मंडीज है वो ई नाम में आती है। देखिए ये हम 2018 का पेपर सॉल्व कर रहे हैं, तो उस समय कितनी आती थी, 500 से 600 आती थी। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि एट प्रेजेंट कितनी मंडीज ई नाम के अंदर आती है। Okay, now move to another question, question number 42। Which river cover lowest area under farming? तो कौन सी रिवर है? वो है इंडस रिवर, जिसका सबसे कम एरिया फार्मिंग में आता है। Okay, now move to another question, question 43। In which method crop residue remain undisturbed condition but disturbed during sowing of seed and fertilizer injections? तो ये हम जानते हैं कि इसका आंसर क्या होगा, और इसका आंसर क्या है? इसका answer option A, that is no till. Now move to another question, question number 44। Which among the following biofertilizers do not provide nitrogen? तो ये क्या है? ट्राइकोडर्मा विरिडी। ठीक है, जो ट्राइकोडर्मा विरिडी है ना, ये एक फंगस है। ओके, और इसे हम क्या बोलते हैं, ये एक बायोफंजीसाइड भी होता है। ये क्या होता है, जितने भी सीड या सॉइल बॉर्न डिसीज होती है ना, तो हम क्या करते हैं, इसको एज अ सीड ट्रीटमेंट की तरह यूज़ करते हैं। हम उसके ऊपर सीड के ऊपर ट्राइकोडर्मा की क्या कर देते हैं, ड्रेसिंग कर देते हैं। किसको कंट्रोल करने के लिए? Soil and seed borne disease को कंट्रोल करने के लिए हम ट्राइकोडर्मा विरिडी का यूज करते हैं। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं next question, question 45। Which among the following state has highest labour wages per day? अगर हाईएस्ट लेबर पूछा जाए तो उसका आंसर है option C, that is Haryana. Haryana में सबसे ज़्यादा वेजेस दिया जाता है, followed by Punjab. Okay, now move to another question, question 46। Which among the following state has lowest labour wages? Lowest labour wages होती है त्रिपुरा में, सबसे कम वेजेस वहां दी जाती है। ओके, तो उसका आंसर है option B. Now move to another question, question 47। How many districts are covered under lead bank scheme till now? सबसे पहले देखते हैं लीड बैंक स्कीम क्या है, फिर देखते हैं आंसर क्या है। देखिए, लीड बैंक स्कीम आरबीआई द्वारा स्टार्ट की गई स्कीम थी। कब स्टार्ट हुई थी? तो ये 1969 में स्टार्ट की गई थी। देखिए, लीड बैंक स्कीम क्या होता है, इसमें क्या है कि एक डिस्ट्रिक्ट में जितने भी बैंक हैं तो उनकी एज अ हेड, ठीक है, वो होती है उसकी लीड बैंक, जो उसको क्या करती है, उनके जितने भी फाइनेंशियल सर्विस होती है उनको कोऑर्डिनेट करती है। और सभी लीड बैंक को कोऑर्डिनेट करने वाला या उसको मॉनिटर करने वाला कौन सा बैंक होता है? Convener bank. ओके, डिस्ट्रिक्ट की सभी बैंक को मॉनिटर करने वाला लीड बैंक, लीड बैंक को मॉनिटर करने वाला कन्वेनर बैंक। अब आपसे पूछा गया है कि अभी तक कितनी आ, कौन how many districts are covered, कितने डिस्ट्रिक्ट कवर्ड है, तो 706 डिस्ट्रिक्ट्स इसके अंदर कवर्ड है। Okay, now move to another question, question number 48।
How many graft scions can be taken from a single plant according to NABARD? तो NABARD के अकॉर्डिंग हम 25 प्लांट्स को, सॉरी 25 सियोन्स को ले सकते हैं सिंगल प्लांट से। तो इसका आंसर होगा option C. Okay, now move to another question, question number 49. Which among the following state has lowest ground brackish water in inland area? सबसे पहले देखते हैं ब्रैकिश वाटर, फिर देखते हैं आंसर। देखिए ब्रैकिश वाटर ऐसा वाटर होता है जो फ्रेश वाटर से ज्यादा क्या होता है, सेलाइन होता है, बट मेराइन वाटर से कम सेलाइन होता है। ओके, तो अब आपसे पूछा है कि कौन से स्टेट में सबसे ज्यादा ब्रैकिश वाटर मिलता है, तो सबसे ज्यादा की बात करते हैं तो उड़ीसा। वहां पे भी एक लेक है, चिलिका लेक है, ठीक है, वहां पे सबसे ज्यादा, वहां पे उस लेक में कौन सा वाटर है, ब्रैकिश वाटर ही मिलता है। ओके, और आपसे पूछा गया लोवेस्ट, तो लोवेस्ट का आंसर होगा Karnataka, answer is option D. Okay, तो याद रखिएगा, अगर सबसे ज्यादा तो उड़ीसा, सबसे कम तो Karnataka. Now move to another question, question number 50. What is the subsidy for 50 horsepower moldboard plough for SC ST women according to NABARD? देखिए यहाँ पे लैंड डेवलपमेंट, टीलेज और सीड बेड प्रिपरेशन के लिए जितने भी इक्विपमेंट्स होते हैं, अगर वो 20 हॉर्स पावर से कम होते हैं तो वो उसमें 15,000 की समथिंग मिलती है। ओके, और 20 हॉर्स पावर से ज़्यादा के हैं तो उसमें समथिंग 19,000 की मिलती है। तो यहाँ तो ऐसा कुछ है नहीं, तो इसका आंसर क्या होगा, option E, none of these. Now move to another question, question number 51. Loan for building infrastructure for activities, school health care facility and sanitation facilities in priority sector lending is 5 crore. Answer is option B. Now move to another question, question number 52. What is the high volume spray fluid quantity? तो मेनली तीन टाइप के स्प्रे होते हैं, एक होते हैं हाई वॉल्यूम, दूसरे होते हैं लो वॉल्यूम और तीसरे होते हैं अल्ट्रा लो वॉल्यूम। ठीक है, तो हाई वॉल्यूम स्प्रे कौन से होते हैं, जो कितना स्प्रे करते हैं, 400 लीटर स्प्रे करते हैं पर हेक्टेयर में। ओके, लो वॉल्यूम कौन से होते हैं, five hundred, five to four hundred litre spray करते हैं पर हेक्टेयर में, और अल्ट्रा लो 5 लीटर से कम स्प्रे करते हैं तो वो अल्ट्रा लो। आपसे पूछा है हाई वॉल्यूम, तो आंसर क्या होगा बताइए, answer is option A, more than 400 litre. Now move to another question, question 53. Tractor drawn power harrow capacity is 1.5, answer is option A. Now move to another question, question 54. How many crossbreeds are taken with fish culture in 1 hectare land is 5, answer is option B.
Now move to another question, question number 55. What is the field capacity of tractor drawn power hectare? अभी बताया था it is 1.5 hectare per day. Now move to another question, question 56. What is the assistance for tubewell bore under RAD and it is 25,000. Answer is option C. Now move to another question, question 57. What is the assistance of power tiller for SC, ST, small and marginal women farmers and NE state below 8 horsepower? तो इसका आंसर होगा option C, that is 65,000. Now move to another question 58. Irrigation done in root zone and is highly efficient is drip irrigation. हम सब इसे जानते हैं। Now move to another question, question number 59. Rhizobium helps in night fixation of which nutrient? It is nitrogen. Answer is option A. Now question number 60. Which of the following institute provide training to the farmers? आप बताइए इसका आंसर क्या होगा? It is KVK, that is कृषि विज्ञान केंद्र। तो आज हमने IBPS AFO 2018 के पेपर को डिस्कस किया है। आई होप आपको हमारा डिस्कशन पसंद आया होगा। फ्रेंड्स, आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, आप हमें Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram पर हमारा चैनल है tg agri ऑफिशियल नाम से, ठीक है। वहाँ हम डेली क्वेश्चंस डालते हैं ताकि आपकी क्विज प्रैक्टिस हो सके और आप अपने एग्जाम्स में अच्छा परफॉर्म कर सकें। आप हमें व्हाट्सएप, Facebook के थ्रू भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी एक वेबसाइट भी है tgagri.weebly.com, जहां पर आपको एग्रीकल्चर की सारी पीडीएफ प्रॉपर मैनर में मिलेगी। तो आई होप आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। हम इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, पर उससे पहले stay healthy and stay happy. Thank you.